तक मेरे आपने जो भी वीडियोस देखी होंगी वो सारी इंग्लिश के रिगार्डिंग होंगी, इंग्लिश सिलेबस के रिगार्डिंग होगी, लेकिन एक ये नई तरह की वीडियो लेकर मैं आई हूँ, क्योंकि मेरा मानना है कि अगर कोई पर्सन तकलीफ़ में है, किसी को कोई किसी भी तरह की नीड है, तो हमें ज़रूर ही उसकी मदद करनी चाहिए, ज़रूर ही उसकी हेल्प करनी चाहिए। और अब बात है मेरे गुरु की, Sandeep Maheshwari. मैं इनको अपना गुरु मानती हूँ। मैंने आज तक जो कुछ भी सीखा है, जो कुछ भी अचीव किया है, जो कुछ भी आगे मैं करने वाली हूँ, वो सब इन्हीं की टीचिंग्स के कारण ही हो पाया है। तो मैं अगर वो गुरु हेल्प मांग रहा है तो एज अ स्टूडेंट ये हमारा कर्तव्य है, ये हमारा फ़र्ज बनता है कि हम उनकी किसी भी तरह से अगर हेल्प कर सकते हैं तो वो करें। तो एक कंट्रोवर्सी हो गई है बहुत बड़ी यूट्यूब पे, शायद आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को पता होगा कि Sandeep Maheshwari अपने टीचिंग्स में बताते रहते हैं अलग अलग तरह से इंडियन कल्चर के बारे में, जो भी इंडिया की फ़िलोसफी है, जो भी जो माइथोलॉजिकल जो भी कैरेक्टर्स हुए हैं, जो भी रामायण महाभारत हमारे स्क्रिप्चर्स हैं, हमारे ग्रंथ हैं, हमारे उपनिषद वेद जो कुछ भी है उनके बारे में वो बताते रहते हैं। तो एक बार उनके सेशन में क्या हुआ था, the power of Indian culture में किसी पर्सन ने पूछा था कि फ़िलोसफी के बारे में उसने क्वेश्चन किया था कि मुझे चेस फील्ड को आगे लेकर जाना चाहिए, क्योंकि उस वो कह रहा था कि मुझे दो चीज़ों में इंटरेस्ट है, एक तो चेस में और एक फ़िलोसफी में। तो वो कह रहा था कि मुझे आगे अपना करियर किस में बनाना चाहिए। तो Sandeep Maheshwari ने बिल्कुल सिंपल सर ने बिल्कुल सिंपल वर्ड्स में उसको बताया कि आपको अगर चेस में इंटरेस्ट है तो आप उसको ही लेकर जाओ, फिलोसफी में इंटरेस्ट है तो आप वैसे ही बुक्स पढ़ लो, इंडियन फिलोसफी से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। जो सिलेबस में है वो वेस्टर्न फिलोसफी है और वो इतनी अच्छी नहीं है जितनी कि हमारी इंडियन फिलोसफी है। तो बात यहाँ पर इतनी सी थी, लेकिन ये बात कंट्रोवर्सी में बदल गई। कैसे? क्योंकि अभी कई लोग हैं जो रिएक्शन वीडियोस डालते हैं। तो Shwetabh gangwar नाम का एक चैनल है, उसमें श्वेताभ अपनी वीडियोस डालते रहते हैं और उन्होंने इस वीडियो में भी कुछ अपना रिएक्शन दिया और कुछ ऐसे सेंसिटिव वर्ड्स बोल दिए जो कि बहुत ही उसके ऊपर कंट्रोवर्सी हो जाती है। कुछ कुछ ज़रा सा भी उसके रिगार्डिंग कुछ भी आ जाए तो उन वर्ड्स, उन मैटर्स, उन इश्यूज के को लेकर लो, लोगों की जो भावनाएं हैं वो उनको काफ़ी प्रॉब्लम पहुंचती है। बहुत सारे लोगों के सेंटिमेंट्स जुड़े होते हैं, बहुत सारे लोगों की फीलिंग्स जुड़ी होती हैं, बहुत सारे लोगों की भावनाएं जुड़ी होती है, स्पेशली धर्म को लेकर या इस तरह की सेंसिटिव बातों को लेकर। तो उसके ऊपर अगर हम और ज़्यादा उसमें कुछ गलत अपनी तरफ से ऐड ऑन कर देंगे, कुछ गलत वर्ड्स, कुछ गलत ऐसे सेंटिमेंट्स, तो वो एक फायर, जो एक थोड़ी छोटी सी फ्लेम होती है वो फायर का रूप ले लेती है। ऐसा ही कुछ इन वीडियोस पे हुआ। तो उनके रिएक्शन वीडियो से वो और फ्लेम जो है बढ़ गई। तो Sandeep Maheshwari सर ने उनको बोला कि आप प्लीज़ उस वीडियो को डिलीट कर दीजिए, तो आगे इसको इसका रिज़ल्ट अच्छा नहीं हो सकता है, बहुत सारे लोग हैं जो इसका गलत मतलब ले लेंगे, तो प्लीज़ उसको डिलीट कर दीजिए। लेकिन श्वेताभ ने अपनी वीडियो तो डिलीट कर दी, लेकिन क्या हुआ कि उसने अपने फ्रेंड को कह दिया कि आप भी इस पर इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए। तो जो उसका फ्रेंड था वो बहुत रिजिड था। वो इस चीज़ को लेकर मानने को रेडी नहीं था कि इस वीडियो को डिलीट करना चाहिए। इस, इससे बहुत सारे लोगों की जो फीलिंग्स है वो हर्ट हो रही हैं, सेंटिमेंट्स हर्ट हो रहे हैं, आगे इसका रिजल्ट भी अच्छा नहीं होगा, बहुत सारे लोग दंगे तक हो सकते हैं ऐसी वर्डिंग्स को लेकर, ऐसे सेंटिमेंट्स के साथ अगर हम खिलवाड़ करेंगे। तो अब वो जो पर्सन है जो कि प्रवचन देता है यूट्यूब पर, तो वो उसने क्या किया कि बहुत सारे संदीप सर ने बहुत सारी ट्राई किया कि प्लीज़ किसी भी तरीके से अगर इस वीडियोस को यहीं पर ही ख़त्म किया जाए, इस बात को यहीं ख़त्म किया जाए, कंट्रोवर्सी को ख़त्म किया जाए, लेकिन वो मानने को ही रेडी नहीं था और उसने दो करोड़ का लीगल केस कर दिया है Sandeep Maheshwari सर पर और श्वेताभ पर। अब सर ने आ, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी कि डेफेमेशन केस ही हो जाए, आ, दो करोड़ और ये कोई छोटी रकम भी नहीं होती है, तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी कि सीधा ही दो करोड़ का लीगल केस हो जाए। अगर इसी तरह से केस होने लग गए तो फिर तो शायद कल को यूट्यूब भी बंद हो जाएगा, क्योंकि यूट्यूब पे तो बहुत लोग हैं जो बहुत कुछ बोलते हैं, बहुत कुछ अपनी बातें रखते हैं, तो ये तो फ्रीडम ऑफ स्पीच के अंडर आती है कि हम अपनी बात रख सकते हैं, लेकिन इन इस फ्रीडम ऑफ स्पीच की आड़ में अगर कोई केस ही कर देगा तो कल को तो यूट्यूब के ऊपर बहुत इसको नुकसान पहुंच सकता है। जो यूट्यूब यूट्यूब क्रिएटर्स हैं उनको भी नुकसान हो सकता है और आम जनता को भी नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए उन्होंने एक रिक्वेस्ट की है कि सभी लोग अपने, किसी का चैनल छोटा है बड़ा है, सभी लोग हैशटैग से Save Shwetabh gangwar नाम से अपनी आवाज़ उठाएं। किसी का चैनल है तो वो उसके माध्यम से, कोई ऑडियंस है तो वो अपने अपनी राइट्स को देखकर उसके माध्यम से, हर तरीके से लोग अपनी आवाज़ उठाएं और इस हैशटैग को ट्रेंडिंग में ले आएँ। सो मेरी भी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप ऑडियंस है या आपके चैनल्स हैं तो इस तरह से हैशटैग Save Shwetabh gangwar को जितना ज़्यादा और इसको बढ़ा सकते हैं इसको बढ़ाएं ताकि ये टॉप ट्रेंडिंग में आ जाए और ये बात यहीं जितना ज़्यादा हम इस बात को आगे लेकर जाएं उतना ही इसके लिए अच्छा होगा कि ये बात यहीं ख़त्म हो जाए। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको ये अच्छी लगी, अच्छा अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल English Prowess को सब्सक्राइब कीजिए। आगे मैं इंग्लिश सिलेबस के रिगार्डिंग अपनी वीडियोस लेकर और ज़्यादा आती रहूँगी। Thank you so much.